नमस्कार दोस्तों, शॉर्ट अपडेट। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर Cryptocurrency का अनुपालन है वो यहाँ पर विजय प्राप्त कर देगा, ऐसा यहाँ पर इस लाइन में कुछ ये जो फाउंडर है इंडियन Cryptocurrency एक्सचेंज का वो कहना चाहते हैं। ये भी कहना चाहते हैं कि यहाँ पर जो इंडस्ट्री है, इंडियन इंडस्ट्री में से काफ़ी सारे लोग शिफ्ट हो चुके हैं, जैसे कि काफ़ी सारी कंट्री बिटकॉइन को अडॉप्ट कर रही है, Cryptocurrency को अडॉप्ट कर रही है। दुबई, सिंगापुर, यूनाइटेड स्टेट, वहाँ पर सभी लोग रेगुलेटरी के बारे में बातचीत करें। जैसे इंडिया में ओनली टैक्स डाला है बट रेगुलेशन के बारे में कोई बातचीत नहीं हुई है। और देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर एक बहुत बड़ी खबर है कि यहाँ पर ये लोग 28% जीएसटी लगाने की बातचीत कर रहे हैं और ये लोग ये कह रहे हैं कि बहुत जल्द यहाँ पर Cryptocurrency में 28% जितना जीएसटी लग सकता है, लाइक यहाँ पर बैटिंग एंड कैसीनो की तरह। मतलब ये लोग Cryptocurrency को अभी भी छठा मान रहे हैं। अभी दो घंटे पहले का न्यूज़ अपडेट है, यहाँ पर आप इसको पूरा पढ़ सकते हो। मोटे तौर पर वही कह रहे कि 28% जितना जीएसटी लग सकता है, बट वो आई थिंक एक्सचेंज वालों को लगेगा, यहाँ पर यूजर को नहीं लगेगा मेरे हिसाब से। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर कोइनबेस ने यहाँ पर कुछ कहा है कि जो रशियन यूजर है उसके अकाउंट यहाँ पर इन लोगों ने ब्लॉक किए हैं। मतलब कि यहाँ पर साफ तौर पर लिखा था तो यूएस का जो Crypto एक्सचेंज कोइनबेस है, यहाँ पर जो रशियन कस्टमर मतलब उसके जो यूजर है उसमें काफ़ी सारे लोगों का अकाउंट को बैन कर दिया है, मतलब ब्लॉक कर दिया है। ये रशियन जो न्यूज़ चैनल वाले हैं वो बता रहे हैं ऐसा। तो देखो मैंने कहा था ये रसिया एंड यूक्रेन का वॉर है, तो यहाँ पर काफ़ी सारे प्रॉब्लम आ रहे हैं। जैसे कि अभी एक कोइनबेस देखो अकाउंट ब्लॉक कर रहा है, ये बड़ा एक्सचेंज है, कल जाके कोई और एक्सचेंज ब्लॉक करेगा, बाइनेंस ब्लॉक करेगा, क्योंकि यहाँ पर गवर्नमेंट कहेगी वो एक्सचेंज वालों को तो करना पड़ेगा और ये लोग कर भी रहे, जैसे कि ब्लॉक करेंगे तो बहुत सारा बड़ा प्रॉब्लम होगा। तो देखो फ्रेंड्स, कहीं ना कहीं इंडिया का प्रॉब्लम है, तीस percent tax plus one percent T D S, ऊपर से लोग जीएसटी के बारे में बातचीत करें, ऊपर से यहाँ पर निर्मला सीतारमन जी बार बार कह रहे कि सट्टा है, यहाँ से मनी लॉन्ड्रिंग किया जा सकता है, गलत चीज़ है, तो ये बहुत बड़े प्रॉब्लम है। इसलिए देखो इंडिया से तो कोई इतना ज़्यादा वॉल्यूम नहीं आ रहा है और यहाँ पर मेन कंट्री Cryptocurrency में इंडिया है, ये मार्केट इसलिए गिर रहा है, बाकी कोई बड़े कोई रीज़न नहीं है। यहाँ पर एक बार इंडिया में पॉजिटिविटी आ जाए, इंडिया में कोई पॉजिटिव न्यूज़ आ जाए, वहाँ से मार्केट बाउंस बैक है। बाकी नेक्स्ट टाइम आप देखो यहाँ पर नेक्स्ट जो बिटकॉइन का हाल्विंग है 2024 में, मतलब आप दो साल का टारगेट लेके बैठोगे तो बिल्कुल प्रॉफिट होगा। आज से आप बाय करोगे तो टेन एक्स से ज़्यादा आपको प्रॉफिट होने वाला है। तो देखो फ्रेंड्स, अभी यहाँ पर मार्केट में टी ए काम ही नहीं कर रहा है। जैसे कि हमने जो सपोर्ट एरिया देखा था, ये देखा था, ये देखा था support area thirty five thousand five hundred dollar, but वहाँ से ब्रेकडाउन करके बिटकॉइन अभी यहाँ पर लास्ट जो डंप मारा था thirty three thousand two hundred forty seven dollar, अभी लास्ट सपोर्ट है, इसको ब्रेकआउट किया, मतलब थर्टी थ्री थाउजेंड को होल्ड नहीं कर पाया। अब ये वीकेंड पता चलेगा, वीकेंड थर्टी थ्री थाउजेंड या तो थर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड या तो थर्टी फोर थाउजेंड पर क्लोजिंग मिल जाता है, मतलब समझ लो फिर हम ट्वेंटी नाइन वाला एरिया देखने वाले नेक्स्ट टाइम। बट ये मेजर सपोर्ट है, यहाँ पर अच्छे खासे बायर बैठे हुए हैं। यहाँ पर मैं डेली चार्ट लेके आपको बता दूँ तो आप यहाँ पर देखना डेली से कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें at least weekly closing thirty eight thousand dollar से ऊपर चाहिए, वरना और हम गिर सकते हैं। और ये देखो मार्केट में पूरे नेगेटिव नेगेटिव न्यूज़ आ रहे हैं, जैसे कि मैंने कहा था क्रिप्टो मार्केट पूरा न्यूज़ पर डिपेंडेड है।
और देखो फ्रेंड्स लास्ट में तो देखो फ्रेंड्स ये है Mexc exchange, ये इंटरनेशनल एक्सचेंज है। यहाँ पर आप पी टू पी से I N R deposit and withdrawal instant कर सकते हो। यूपीआई भी काम कर सक करता है, बैंक भी काम करता है, जितने भी ट्रांजैक्शन की आपके पास सिस्टम है सभी सिस्टम यहाँ पर काम करती है। साथ ही साथ यहाँ पर एक बहुत बड़ा गिव अवे आप ऊपर देख सकते हो, Mexc में कार जीतने का मौका मिल रहा है, एक यहाँ पर एप्पल का मोबाइल जीतने का मौका मिल रहा है। साथ ही साथ डेढ़ लाख यूएसडीटी तक आप जीत सकते हो, बट यहाँ पर आपको फ्यूचर ट्रेड करना होगा। इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फर्स्ट में प्रोवाइड किया है। और यहाँ पर लॉन्च पैड में भी देखा जाए, जो भी मार्केट में नई अच्छी खासी Cryptocurrency आती है तो सबसे पहले उम्मीद हम यहाँ पर कर सकते हैं कि एटलीस्ट यहाँ पर लिस्ट हो। तो देखो फ्रेंड्स, आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल वाला आइकन कॉल पर क्लिक करना भूलना मत, क्योंकि कॉन्फिडेंस मिलता है एक ही सब्सक्राइब से।